हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। सो, आप लोग का LIC ADO का प्री का रिजल्ट कल आउट हो गया और आप लोग को मेंस की प्रिपरेशन करनी थी, ठीक है। आ, पहली बात तो छोटी सी बात है कि आपने LIC ADO का अपना प्री का रिजल्ट चेक कर लिया होगा। कई लोग को दिक्कत आ रही थी रोल नंबर और रिगार्डिंग इस चीज़ के, तो प्लीज़ आप लोग अपना मेल और phone number, email, phone number में मैसेज वगैरह ध्यान से देखा करिए और अपने डिवीजन की जो पीडीएफ आई है उसमें आराम से चेक करिए, ठीक है। I hope आप तक अपने आप चेक कर लिया होगा। अब मेंस की तैयारी करते हैं यार, देखो दस बारह दिन रह गए हैं, कैसे अच्छे से तैयारी करते हैं, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स होंगे, जीके को कैसे कवर करना है, इंश्योरेंस फाइनेंशियल अवेयरनेस के आपको सोर्सेज बताऊंगा, एग्जैक्ट सोर्सेज। साथ में मॉक्स में आपको पता है सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, टोटल टाइमिंग है, कैसे उसको अटेम्प्ट करेंगे अभी जो आप मॉक्स वगैरह लगाओगे, और एक एक सब्जेक्ट को डील करेंगे, क्या लेवल होगा, क्या कट ऑफ थी प्रीवियस ईयर की, और पेपर लेवल, पेपर का प्रीवियस ईयर जो था उसको भी देखेंगे। पूरी बातें एक बार यहाँ से जाएंगी, दस से बारह मिनट में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ध्यान से आराम सुनिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, one point two five x पे लगा के आराम से आप बैठ जाइए अगर मन करे तो। चलिए मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ आपके एफ ए क्यूज, कुछ जो आप लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे। पहली बात तो उसमें निगेटिव मार्किंग है क्या भैया? नहीं, निगेटिव मार्किंग नहीं है, नहीं प्री में थी और नहीं मेंस में है, ऐसा नोटिफिकेशन में मेंशनड है। सेक्शनल कट ऑफ की बात करते हैं तो हाँ, सेक्शनल कट ऑफ होगी। मैं आपको एग्जांपल लिख देता हूँ। जैसे प्रीवियस ईयर क्या हुआ था, जैसे मान लो प्रीवियस ईयर जो आपका इंश्योरेंस और फाइनेंशियल अवेयरनेस था वो पचास नंबर का आया था। तो किसी डिवीजन का मैं देख रहा था, आरटीआई के रिप्लाई थ्रू पता चला था कि जो आपका कट ऑफ गया था पचास में से वो ट्वेंटी सिक्स नंबर गया था। आप देख रहे हो मोर देन फिफ्टी परसेंट गया था। तो इसीलिए कट ऑफ जा सकती है, मतलब सेक्शनल कट ऑफ तो जाएगी जाएगी। अब कितनी जाएगी इसका एग्जैक्ट हमको आइडिया नहीं है। अगर सेम लेवल पे पेपर बना जो लास्ट ईयर बना था तो उस हिसाब से हम अगर मान के चलें तो फोर्टी फाइव से फिफ्टी परसेंट आपका कट ऑफ जहां तक है जाने वाला है, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा अपने दिमाग में। सेक्शनल कट ऑफ आप किसी सेक्शन को छोड़ नहीं सकते हैं। अभी आगे बताऊंगा कौन सा कौन सा सेक्शन है और कैसे कैसे तैयारी करनी है। दूसरा बात करते हैं गुड स्कोर की। जब आप लोग पेपर दे रहे हो तो दिमाग में ये आता है भैया वन सिक्सटी नंबर का पेपर है ये, वन सिक्सटी में क्या गुड स्कोर होगा। तो प्रीवियस ईयर मैं कुछ कट ऑफ देख रहा था, उसमें क्या होगा, आप, आपको पता है इसमें क्या होता है, अलग अलग डिवीजन वाइज कट ऑफ आती हैं। तो डिवीजन वाइज देखा जाए तो जैसे एक सौ तेरह थी, एक सौ बीस थी, इस हिसाब से अगर देखा जाए तो जो आपका कट ऑफ का रेंज था वो सौ से एक सौ बीस के बीच था। तो अपन क्या करेंगे, जब आप अभी मॉक्स वगैरह लगाओगे तो आप टारगेट करना एक सौ बीस के आसपास। लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा जो आपका मैटर वो करेगा कि अभी आप जो मॉक लगा रहे हो उसमें परसेंटाइल कितने हैं, ठीक है। जैसे मान लो अभी मैं आपको एक मॉक दे रहा हूँ, फ्री मॉक है, आप जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस फ्री मॉक को लगाइए। LIC ADO का मेंस का प्रीवियस ईयर में बना हुआ मॉक है। आप पे परसेंटाइल ज़्यादा मैटर करते हैं। जैसे मान लो अगर आपके उसमें परसेंटाइल आपके 85 से 90 अबव आ रहे हैं, आपके मार्क्स मान लीजिए 100 से कम भी हैं, 80-90 के आसपास भी हैं, तो यू आर डूइंग बेटर, ठीक है। और ये ध्यान रखिएगा कि परसेंटाइल बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। मार्क्स अगर आपके बहुत कम नहीं होने चाहिए, बहुत कम का मतलब सेवेंटी एटीज़ भी नहीं जाने चाहिए, थोड़ा अबव रहें, 90 से अगर हंड्रेड, हंड्रेड फाइव, हंड्रेड टेन के आसपास रहने चाहिए। टारगेट आप लोग जो लोग चलेंगे वो वन ट्वेंटी के लिए चलेंगे, अभी आगे मॉक्स में बताऊंगा। चलो अब स्टार्ट करते हैं सेक्शन वाइज स्ट्रेटजी। सबसे पहला सेक्शन जो खुलता है, पहले बात तो मैं आपको बता दूं मोटा मोटा, जब आपका पेपर खुलता है आपके सामने तीन सेक्शन आते हैं। सबसे पहला सेक्शन होता है उसमें आता है Reasoning Quant, दूसरा सेक्शन आता है उसमें आपका आता है इंग्लिश और जीके, और तीसरा सेक्शन जो आपका आता है उसमें आपका insurance and financial market awareness का पेपर होता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं होता कि ये सेक्शन अलग अलग खुलते हैं, यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, दो घंटे का पूरा पेपर खुलेगा, 160 मार्क्स का पेपर आपके सामने रहेगा। जो मन करे जैसे मन करे वैसे अटेम्प्ट कर लो। मैं बताऊंगा कैसे आप बेस्ट तरीके से अटेम्प्ट करते हो, बेस्ट अप्रोच क्या होना चाहिए, स्मार्ट अप्रोच। लेकिन उसके पहले जरा फर्स्ट सेक्शन को जानते हैं अपने। रीजनिंग क्वांट की मैं अगर बात करूं, ध्यान सुनना, तो जो रीजनिंग क्वांट का आपका लेवल है ना, पहली बात तो लेवल की अगर मैं बात करूं, प्रीवियस ईयर के पेपर का मैंने ध्यान दिया तो जो आपका पेपर का लेवल वो SBI clerk clerical mains level का ही रहने वाला है। तो आप लोग इस चीज़ से परेशान मत होना कि मुझे एकदम पीओ लेवल या फिर हाई लेवल की प्रिपरेशन करनी है। जैसे आप क्लर्क मेंस की प्रिपरेशन करते हो आप वैसे ही प्रिपरेशन करिएगा। सिलेबस भी एकदम एग्जैक्टली सेम है, वही पजल्स वही सारी चीज़ें आएंगी जो आप पढ़ते हैं रीजनिंग में। सिमिलरली क्वांट में वही सारी डीआईज वही सारे अरिथमेटिक क्वेश्चन आने वाले हैं जैसे आप मेंस के क्लर्क लेवल में पढ़ते हैं। अब मेरा छोटा सजेशन ये होगा, अगले दस दिन बारह दिन में आप रीजनिंग क्वांट में कोई नई चीज़ नहीं पढ़ सकते, तो कोशिश करिएगा आप जो क्या बोलते हैं अपने मॉक्स हैं या फिर जो थोड़ा मोड़ा आप प्रैक्टिस सेशन करते हैं, थोड़ा टाइम इनको दीजिएगा, बहुत ज़्यादा टाइम इन पे डिवोट नहीं दीजिएगा। मैक्सिमम टाइम हम लोग डिवोट करेंगे जीके पे और इंश्योरेंस वाले सेक्शन पे, ठीक है। वहां से ज़्यादा मार्क्स फेच कर सकते हैं कम टाइम में। इसमें जो आपने पहले से किया होगा वही कर सकते हैं, कुछ नया नहीं कर सकते। चलिए टारगेट क्या रखेंगे, पचास मार्क्स का आपका सेक्शन ये होगा। तो आप टारगेट कम से कम यार देखो ये लेके चलना, आपको पता है जो कट ऑफ जा रही है सेक्शन कट ऑफ मान लो फिफ्टी परसेंट पे चली जाती है तो पच्चीस नंबर तो कट ऑफ ही है, तो पेपर का लेवल भी ठीक ही आएगा। तो कम से कम जब मॉक्स वगैरह लगाना तो पैंतीस चालीस नंबर तक आप टारगेट रखना कि पैंतीस के ऊपर ही मेरे मार्क्स आने की आए, ये टारगेट आप लोग रख के ले चलिएगा, ठीक है। अच्छा स्कोर करने की हैबिट ध्यान दीजिएगा अपना बेस्ट करके। दूसरा आते हैं दूसरे सेक्शन पे जो कि जिसमें करंट अफेयर्स और इंग्लिश आता है। अच्छा करंट अफेयर्स की बात कर लेते हैं कि भैया देखो अभी करंट अफेयर्स कितने महीने करना है, तो मिनिमम आप देखोगे ना चार महीने करंट अफेयर्स आपको डिटेल में जहां तक है करना पड़ेगा, कम से कम इतना तो मेरे हिसाब से कर लीजिए। अगर आपने पहले से कर रखा है नवंबर दिसंबर का तब भी तब भी चलेगा, अदरवाइज जनवरी फरवरी मार्च को एकदम डिटेल में अच्छे से करेंगे। साथ में जो अप्रैल चल रहा है ट्वेंटी थ्री अप्रैल को आपका पेपर है, तो कम से कम पंद्रह सोलह अप्रैल तक हम लोग अच्छे से करके जाएंगे, ठीक है। क्या क्या करेंगे, जैसे कि देखिए अगर आपने मंथली जो AffairsCloud की पीडीएफ है, मैंने हमेशा आप लोगों को बताया डिटेल वाली पीडीएफ मेंस के लिए, तो अगर आपने वो कर रखा है तो अच्छी बात है, ये नया टाइम नहीं है करने का। अगर आपने कर रखा है, अभी आप करते आते हो, ये आपकी हैबिट है तो इट्स गुड. उस पीडीएफ को अगर आपने कर रखा है तो एटलीस्ट दो से तीन बार रिवाइज करिए, एटलीस्ट वो पॉइंट्स रिवाइज करिए जो LIC AO के मेंस में क्वेश्चन जिस टाइप के आए थे, ये आपको एनालाइज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ऐसे कई लोग होंगे जो यहाँ पे एकदम नए होंगे जिनको लग रहा है मेरा भैया गलती से हो गया या फिर मतलब मुझे एक्सपेक्टेशन नहीं थी हो गया, अभी क्या करें। तो ऐसे लोगों के लिए मैं आपको एक बात बोलूँगा कि आप लोग ये करो कि अभी आप ऑब्वियसली मंथली पीडीएफ उठाओगे नहीं हो पाएगा, आप द हिंदू की अड्डा की द हिंदू मंथली रिव्यू करके आती है, चालीस पचास पेज की मंथली पीडीएफ होती है, उसको उठा के चार महीने की पीडीएफ दिसंबर से लेकर मार्च तक अच्छे से कर लो, ठीक है, जल्दी हो जाएगा। चलिए साथ में जब आप पीडीएफ कर रहे हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप क्विजेस लगा रहे हैं या फिर मॉक्स कर रहे हैं। खाली टाइम बैठा है पचास क्वेश्चन का, इनके ऐप में ही शायद आता है, किसी के भी जो भी आपके पास ऐप होंगी, पचास क्वेश्चन की आपने वो की, क्या बोलते हैं, क्विज लगा ली, मॉक लगा लिया, सेक्शनल मॉक लगा लिया। प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। कुछ मैराथन वीडियोस देखेंगे, तीन सौ और पाँच सौ top five hundred, top three hundred general awareness के जो एग्जाम से पहले होते हैं, अब ये बताऊंगा आगे, ठीक है। इंग्लिश की बात, अच्छा बजट भी कर लेना, बजट क्वेश्चन भी आ, आ सकते हैं, बजट कर लीजिएगा, हाईलाइट समरी जरूर देख लीजिएगा इसके, ठीक है। और क्वेश्चंस क्या क्या आ सकते हैं। इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश में देखिए ग्रामर, बेसिक वो क्या है और पैसेज, ये चीज़ें करनी है आपको। अब देखिए ग्रामर करने का स्टार्टिंग से टाइम नहीं है, आपने पहले से कर रखा है तो ग्रामर के रूल्स को रिवाइज करो जल्दी से, और अपना मॉक्स पे जितना ज़्यादा आप इसमें, मैं बताऊं, अगर दस दिन में इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स पे अगर कुछ काम हम कर सकते हैं तो वो मॉक्स के थ्रू कर सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। आगे बताऊंगा कैसे कर सकते हैं मॉक्स में। अभी क्या कर सकते हैं आप, ग्रामर के रूल्स को रिवाइज कर लीजिए, बेसिक वो क्या है वो पैसेज आप जो मॉक्स में मिलेगा ना, मान लीजिए आप दस बारह मॉक लगाते हैं, कोई मॉक आप परचेस करते हैं तो दस बारह मॉक आपको मिलता है, तो उन मॉक्स में जितना पैसेज मिलेगा उतना प्रैक्टिस कर लो, उतना इनफ है, ठीक है। हमारा ज़्यादा और फोकस लेवल क्या रहेगा, क्लर्क मेंस लेवल, ज़्यादा फोकस हमारा जीके, करंट अफेयर्स और इस पे रहेगा। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है। सिक्सटी मार्क्स आउट ऑफ वन सिक्सटी आपका यही आ रहा है। अगर फ्रैक्शन में निकाला जाए तो टू थ्री टू एट थ्री बाई एट मतलब थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आपका पेपर इसी से आने वाला है, ठीक है। चलो सिक्सटी मार्क्स का। अब देखिए मैंने इसके लिए क्या किया, प्रीवियस ईयर का आपका पेपर एनालाइज किया तो मुझे कुछ चीज़ें ध्यान में दिखी कि जो जिन पे फ्रिक्वेंट क्वेश्चन आते हैं, आपका यूलिप प्लान हो गया, आपका टर्म इंश्योरेंस हो गया, एलआईसी के जो एक्ट्स आते हैं उन पे हो गया, पॉलिसी और मैराथन की सॉरी मैच्योरिटी जो पीरियड्स होते हैं उन पे क्वेश्चन आते हैं, एलआईसी जो एम्बर्समेंट होता है उस पर क्वेश्चन आते हैं। तो बेसिकली मोटा मोटा ये आइडिया लगा इसके बारे में पढ़ना है। और क्या आइडिया लगेगा, आप L I C double A को जो मेन्स का पेपर है ना उसको जरूर अच्छे से एनालाइज करिएगा। मैं इसका पीडीएफ बनवा के ग्रुप में डलवा दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में। आ, मेरा टेलीग्राम ग्रुप का नाम आपको पता होगा, द constant guide नाम से है, जिसमें फिफ्टी फाइव थाउजेंड नंबर से ऊपर मेंबर्स हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, अदरवाइज आप जाके भी सर्च कर सकते हो द constant guide, ठीक है। तो डबल ए का जो मेंस का पेपर है ना वो आप अच्छे से एनालाइज करना, उसकी जितनी भी ये आई थी इंश्योरेंस अवेयरनेस उसको अच्छे से देखना, क्या क्या क्वेश्चन आए थे, हर ऑप्शन को पढ़ने की कोशिश करना, हर ऑप्शन को समझने की कोशिश करना, सिर्फ आंसर मत रट लेना। हर एक क्वेश्चन आपको कुछ सिखाएगा कि किस तरह क्वेश्चन एलआईसी पूछ रहा है। थोड़ा सा आइडिया देता हूँ, जैसे मान लो कि मैंने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे लिखे हैं, जैसे कि आपको मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है, बहुत ध्यान समझना, तो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट पे क्वेश्चन आपका आया था, क्रेडिट की रेटिंग एजेंसीज होती हैं आईसीआई सब पे आया था, तो ये सब पे क्वेश्चन आपका आया था। प्रीमियम निकालना, मैंने आपको याद हो जब मैंने एल आई सी डबल एक वीडियो बनाई थी तो L I C double A video मैंने आपको सिखाया था ना कि बोला था कि I C zero two P D F पढ़ लीजिएगा, उसमें how to calculate premium वाला सेक्शन, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, जीएसटी और टैक्स रेट्स पे, मैच्योरिटी पीरियड पे, आपका डिविडेंड पे, ये सब क्वेश्चंस आपके आए थे। तो आए थे तो ये आपकी जिम्मेवारी बनती है कि इन पे आप अच्छे से काम करें। अब करेंगे कैसे भैया, क्या करना है ये तो बताओ साफ साफ। देखिए कैसे आप करेंगे, जरा उनको मैं डिटेल में यहाँ समझने की कोशिश करता हूँ।
एक तो आपका स्टैटिक इंश्योरेंस होता है आपका, पता है, ठीक है, जिसमें क्या क्या आता है आपका हिस्ट्री ऑफ इंश्योरेंस, सेवन प्रिंसिपल्स पढ़ने होंगे, I R D A I जो कि उसका रेगुलेटर होता है एल आई सी का। फिर आपका प्रीमियम, प्रीमियम मैंने बताया था कि I C zero two P D F से कैसे पढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस, ये सब चीज़ें हो गई, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ तो यहाँ पे हो गई। फिर आपका इंश्योरेंस अवेयरनेस में ये टॉपिक्स, फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस में ये सब टॉपिक्स। एक चीज़ें तो मैंने ये देखी थी जब मैंने पिछला वीडियो बनाया था कि भैया आपने बोला भैया इतनी बड़ी पीडीएफ ये कैसे पढ़ेंगे, या फिर ये जो सारी हिस्ट्री है ये सब आपको इकट्ठा करना पड़ेगा। सिंपल सी बात ये है अगर आप फ्री में करना चाहते हैं। अदरवाइज आप क्या कर सकते हो, इंश्योरेंस अवेयरनेस, ये फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस, जितने टॉपिक वाइज है ना, basics, plans, terms, economics, Indian economy, financial derivatives, financial current affairs, तो ये सारी चीज़ें आपको एक पीडीएफ कोर्स के फॉर्म में छोटा सा है, आई थिंक मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दे रहा हूँ, आई थिंक गाइडी वालों का है, दो सौ रुपये के आसपास है, आप कोड लगा लेना और सस्ता पड़ जाएगा। तो उसमें क्या है, इन्होंने क्या है, हर टॉपिक्स को हर टॉपिक्स को क्या कर रखा है, एक उसका पीडीएफ बना रखा है। पहले आपका इंश्योरेंस अवेयरनेस का सारे टॉपिक्स पीडीएफ पढ़ा, फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस सारे टॉपिक्स पीडीएफ पढ़ा, छोटे छोटे पीडीएफ्स हैं। उसके बाद आप क्या करोगे, इसका current affairs, insurance insurance awareness current affairs, फिर फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस का करंट अफेयर्स, इन दोनों को लगाया। फिर उस पर बेस्ड क्विज क्वेश्चन भी हैं, उनको क्विज लगा लिया। तो आपका क्या है, इस तरीके से ये पूरी तैयारी हो जाएगी। साथ में और भी चीज़ें हैं, जैसे कि क्विजेस लगा लीजिएगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इतना काम आप कर सकते हो तो आपको थोड़ा सा फायदा रहेगा। अदरवाइज जैसे मैंने बताया था ये L I C double A वाले वीडियो में, आप वहाँ से भी कर सकते हो सारी पीडीएफ वहाँ पे क्या है, थोड़ा सा झाम ताम ज़्यादा है, पीडीएफ इकट्ठा करनी है और आपको जो जो चीज़ें पढ़नी है वो ये सारी हैं। तो ये टॉपिक्स तो आपको पढ़ने ही हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। कैसे भी आप लोग पढ़िए और पेपर को जरूर एनालाइज कर लीजिएगा। कुछ एक दो पॉइंट्स और क्विज जरूर करिएगा, मॉक्स लगाइएगा, मैराथन वीडियोस देख लीजिएगा। कौन से भैया मैराथन वीडियोस, देखो यहाँ पे ना आप गूगल यूट्यूब पे टाइप करोगे L I C double A mains insurance awareness videos, तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगी सब जो हैं। जैसे मान लो इनका ही देख लो मैम का, तो ये क्या है, L I C double A mains अभी हुआ था ना, तो उसके लिए इन्होंने इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस का एक मैराथन करा रखी है जिसमें दो सौ एम सी क्यूज हैं। तो क्या होगा जब आप सारी चीज़ें ये पढ़ लोगे जो मैंने आपको बताई, टॉम ये जब टर्म्स पढ़ लोगे, बेसिक्स पढ़ लोगे, हिस्ट्री, ये सब प्रिंसिपल्स वगैरह कर लोगे, ये सब आपको ये सब पीडीएफ में मिल जाएगा। आप जब कर लोगे तो क्या होगा, ध्यान समझेंगे, तो फिर क्या होगा, आप एमसीक्यूज लगाना है। एमसीक्यूज ये एकदम लास्ट में करना है, जब एकदम लास्ट वीक रहेगा ना तब करना, अठारह उन्नीस बीस तारीख को तब जाकर करना, क्योंकि फिर से क्या आपका रिवीजन हो जाएगा, it's a kind of revision. ऐसे और भी जिन टीचर्स को आप फॉलो करते हैं उनका देख लीजिएगा, बहुत सारे हैं, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से आप ये वाला सेक्शन करेंगे। चलिए, आई होप क्लियर हो गया होगा। एंड बीकॉम वालों को मैं ये बोल रहा था, जैसे मान लो बीकॉम वाले जो है ना, अभी उन्होंने L I C double A mains में देखा होगा, मैंने यहाँ भी बोला था पिछले वाले वीडियो में कि जो बीकॉम वाले हैं, ठीक है, वो लोग क्या करेंगे, अपने फाइनल सेमेस्टर की जो फाइनल ईयर की जो कुछ चीज़ें हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, उनको रिवाइज कर लेंगे। उनको डबल ए मेंस में फायदा भी हुआ था, पूछना आप, ठीक है। तो वही मैं फिर से बोलूंगा कि जो आप बीकॉम वाले हैं, आप लोग को क्या है कि कुछ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के डायरेक्ट टर्म्स आ जाते हैं, तो आप लोग पढ़े रहो तो आपको डेफिनेटली फायदा होगा उस चीज़ का, ठीक है। चलिए लास्ट लास्ट में एक चीज डिस्कस कर लेते हैं, मॉक की स्ट्रेटजी कि मॉक कैसे रहेगा। देखिए बहुत ध्यान समझिएगा, जैसे मैंने आपको एक बात बोली कि रीजनिंग क्वेश्चन, रीजनिंग और क्वांट का आपका पचास नंबर का आता है, पचास क्वेश्चन, जीके इंग्लिश में पचास क्वेश्चन पचास नंबर के, इंश्योरेंस फाइनेंशियल अवेयरनेस साठ क्वेश्चन साठ नंबर के, ठीक है, ध्यान समझिएगा। अब होता क्या है कि ऑब्वियसली इसको लगाने में ज़्यादा टाइम लगता है, ये सब क्या है सिर्फ पढ़ के आंसर मार्क करने वाले हैं। तो जो मेरा सजेशन रहेगा, बाकी आप लोग जैसे करते हैं वैसे करिएगा, मेरा सजेशन ये रहेगा कि जैसे मान लीजिए यहाँ पचास क्वेश्चन है तो इसको आप जो टाइमिंग देंगे साठ सत्तर मिनट की मैक्स, इससे ज़्यादा टाइम देने की इसको जरूरत नहीं है, इतना टाइम काफ़ी है। फिर इन दोनों को आपको खत्म करना है पचास से साठ मिनट में, ठीक है, ये पूरा और ये इतना, ठीक है। अब ऑर्डर क्या होगा भैया, सबसे पहले जब आप सामने पेपर खुले ना, तो वैसे जैसे आप फिर से वही बोलूँगा, जैसे आप करते हो वैसे कर सकते हो, लेकिन छोटा सा सजेशन जो मैं दूंगा, अगर स्मार्ट अप्रोच आप देखो तो ये होगा कि सबसे पहले जब पेपर खुले ना, आप सबसे पहले इंश्योरेंस और फाइनेंशियल अवेयरनेस उठाओ, एक गो में पूरा वन से लेकर सिक्सटी तक पढ़ो और ट्राई करो। सिक्सटी नंबर पे आपको मिलेगा, सिक्सटी से लेकर वन, वन सिक्सटी जो भी है, ठीक है, तो मतलब हंड्रेड क्वेश्चन के बाद मिलेगा, सॉरी, ठीक है। तो हंड्रेड से लेकर वन सिक्सटी तक क्वेश्चन पे आप गए, एक बार में जो आया ठीक है, जो नहीं आया उसको रखो, और जिस किसी में आपको डाउट हो रहा है या फिर आपको लगता है कि मैं यहाँ पे गेस वर्क कर सकता हूँ, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो मैं ये नहीं बोलूँगा तुक्का लगाओ, लेकिन स्मार्ट गेस, गेस वर्क आप जरूर करिएगा। जैसे मान लीजिए आपको किसी क्वेश्चन में दो में डाउट लगता है कि हाँ यार इसमें मुझे लग रहा है मैंने कहीं देखा है, तो वहाँ पे आप अपनी गट फीलिंग से उसको आंसर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मार्क्स तो कटना नहीं है और अल्टीमेटली सही हो गया तो फायदा बहुत होगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए, तो जितने आते हैं उसको छोड़ दीजिए, बाकी उनको जिसमें गेस वर्क करना है मार्क फॉर रिव्यू करके आगे बढ़ जाइए। फिर आप जाएंगे जीके पे, जीके पे गए, सेम चीज़ करेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, इंग्लिश भी साथ में कर लीजिएगा। फिर आप आएंगे रीजनिंग एंड ये क्वांट पे, ठीक है, रीजनिंग क्वांट पे सेकंड राउंड में आप आएंगे और एक बार में स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर फिफ्टी तक जाएंगे, जो भी है जैसा भी है उसको वहीं खत्म करने की कोशिश करो। ये नहीं कि हम बैठ के डीआई ढूंढ रहे हैं, बैठ के मिसिंग नंबर ढूंढ रहे हैं, जो आए करते जाओ, जो आपको स्किप करना है उसको दूसरे बाद में कर लेना, लेकिन करते जाओ करते जाओ। ये कर लिया आपने। लास्ट में थर्ड राउंड बचा के रखना दस से बारह मिनट के लिए कि जो जो चीज़ें आपने यहाँ पे मार्क फॉर रिव्यू में छोड़ रखी थी, गेस वर्क के लिए छोड़ रखी थी, जीके में जो आपने स्मार्ट गेसेस लगाने के लिए छोड़ रखे हैं, कुछ एक दो क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं। गेस वर्क देखिए, एक बात ध्यान रखिए, गेस वर्क कभी भी कुछ क्वेश्चन में होता है, एक या दो या तीन क्वेश्चन में, ये नहीं कि दस क्वेश्चन में मुझे गेस वर्क करना है। यहाँ कुछ छोड़ रखे थे कि आपको लग रहा है ये मैं कर लूँगा लास्ट टाइम में, तो ये सब ट्राई कर लीजिएगा। इस तरीके से आप इसको करने की हैबिट डालिए। अटेम्प्ट दिस वे, ये तरीका होगा अटेम्प्ट करने का। आप लोग क्या करेंगे, देखिए दस दिन में मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैक्सिमम काम आप करेंगे मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश को मॉक्स के थ्रू इंप्रूव करेंगे, और जो आपका इंश्योरेंस और फाइनेंशियल अवेयरनेस होगा पढ़ते जाइए, मॉक्स में टेस्ट करते जाइए, पढ़ते जाइए, मॉक्स में टेस्ट करते जाइए। एक मॉक टेस्ट परचेज कर लीजिए, सस्ता था कोई, जैसे मैं एक छोटा सा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा, दो सौ रुपये का आई थिंक है, मैं कोड लगा लीजिए, सस्ता पड़ जाएगा उसमें, ठीक है। तो उसमें क्या है, दस आपको मेंस के मॉक मिल जाएंगे। दस मॉक अगर आप ले लेते हैं तो पर डे एक मॉक लगाइए, दो घंटे का पर डे आप मॉक लगा सकते हैं।
जो पढ़ रहे हैं, चाहे करंट अफेयर्स हुआ चाहे इंश्योरेंस अवेयरनेस हुआ, वो आपका साथ में रिवाइज भी होता जाएगा, ठीक है। इस तरीके से तैयारी करिए। आपका जो मॉक बंदा पसंद आता है, मैं तो वो सजेशन दे रहा था, आप चाहे तो उसको ले सकते हैं, ठीक है। बढ़िया लेवल का है, प्रीवियस ईयर पे बेस्ड, और इस तरीके से आप तैयारी को अपनी पूरी करिए। ऑल द बेस्ट, अपने एग्जाम में भी इस तरह से मॉक को अटेंड करिएगा। And that's it, bye bye, take care everyone.